Hey what's up guys, Anuj here and welcome to DSA-One course. और आज की वीडियो में बात करने वाले हैं हम internal working of hash map के बारे में। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है ये इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से। इससे पहले हम hash map, hash set सब देख चुके हैं, क्वेश्चंस भी कर चुके हैं, और अब मैं फाइनली आपको बता रहा हूँ hash map कैसे internally काम करता है। क्योंकि अब मैं इसे एंड में क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि आपको ऑलरेडी पता है कि hash map होता है क्या, किस तरीके से काम कर रहा होता है। internally जानना बहुत जरूरी होता है। क्यों जरूरी होता है? क्योंकि ये बहुत ज्यादा वाइडली यूज डेटा स्ट्रक्चर है, ठीक है। hash map आपका एरेज के बाद सेकंड नंबर पर सबसे ज्यादा यूज किया जाता है। hashmap मल्टीपल एल्गोरिथम्स के अंदर यूज किया जाता है। इसी वजह से काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है ये इंटरव्यूज के अंदर। मेरे से खुद काफी बार पूछा चुका है, अर्बन कंपनी के अंदर पूछा गया था इंटरव्यू के अंदर, then hike के अंदर पूछा गया था एक बार इंटरव्यू के अंदर। मैं खुद इंटरव्यूज लेते टाइम पूछ रहा होता हूँ कई बार, क्योंकि काफी सारी चीजें आप जज कर लेते हो इस क्वेश्चन के थ्रू। तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एक स्टैंडर्ड टॉपिक है hash, hash map की internal working को जानना, तो आज वो समझने वाले हैं प्रॉपरली। एंड उसके बाद हम देखेंगे थोड़ा सा कोड करके कि किस तरीके से जावा के अंदर hash map आपका इंप्लीमेंटेड होता है, ठीक है। तो hash map अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको एक ब्रीफ ओवरव्यू देता हूं कि इसके अंदर आप हमेशा की एंड वैल्यू पेयर स्टोर करते हो, right. Key and value pair store करते हो। अब ये की किसी भी टाइप की हो सकती है और ये वैल्यू किसी भी टाइप की हो सकती है, integer, string, string, integer, object, integer, string, जो भी। और एक और खासियत होती है इसके अंदर कि आपकी जो की होती है वो हमेशा यूनिक होती है एक hash map के अंदर, राइट। एक hash map के अंदर अगर एक की ऑलरेडी प्रेजेंट है तो उसके अंदर वही की दोबारा से प्रेजेंट नहीं हो सकती। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, सपोज करो कोई की के वन प्रेजेंट है, उसके corresponding value we one present है, उसके बाद इसके अंदर एक की के टू प्रेजेंट है, उसके corresponding value we to present है। अब कोई थर्ड आप एंट्री डालने का ट्राई कर रहे हो जिसका है K one corresponding to V three, ये डालने का ट्राई कर रहे हो तो इसके अंदर एक के वन we three नहीं डलेगा, ठीक है, ये नहीं होगा। क्या होगा, अगर ये देखा क्या के वन वाली की ऑलरेडी प्रेजेंट है, अगर प्रेजेंट है तो उसकी वैल्यू को अपडेट कर देगा, ठीक है। ये we three था, ठीक है, we one से अब ये we three हो जाएगा, तो ये चीज़ नहीं होगी इसके अंदर कभी भी। इसीलिए इसके अंदर जो कीज होती है वो कभी भी रिपीट नहीं करती। ये कंसेप्ट होता है एक hash map का, और ये किस तरीके से ये सब चीजें अचीव कर रहा होता है वो आज हम समझने वाले हैं। एक और चीज, इसके अंदर जितने भी ऑपरेशन होता है आपके इंसर्ट, सर्च एंड डिलीट, ये सारे के सारे ऑपरेशन आपके बिग ओ ऑफ वन के अंदर हो रहे होते हैं, ठीक है। ये एक बहुत ही पावरफुल चीज हो जाती है जो कि काफी बार यूज हो रही होती है। आपके एरेज हो गए, लिंक लिस्ट हो गए, उन सब में से किसी के पास भी ये पावर नहीं होती कि आपको ये तीनों operation big O of one के अंदर कर दे। बस इसके अंदर एक ही आपका ट्रेड ऑफ होता है कि आपके कॉन्टिग्यूअस फैशन में चीजें स्टोर नहीं होती, रैंडम ऑर्डर में, रैंडम फैशन में स्टोर होती हैं। तो वो रैंडम फैशन में क्यों स्टोर होती है, ऐसा क्या गजब हो जाता है कि हम तो डाल रहे हैं सीक्वेंशियली लेकिन वो रैंडम ऑर्डर में जा रहा है, वो पूरा पूरा समझने वाला है। बेसिकली होता है ये hash की वजह से, ठीक है। इसका नाम hash map क्यों है, क्योंकि इसके अंदर जो hash है वो कैलकुलेट होता है बेसिकली कीज वैल्यू स्टोर करने के लिए, और ये मैप है क्योंकि की और वैल्यू को मैप कर रहा होता है बेसिकली, ठीक है। यहां से आता है hash map. तो समझने वाले हैं क्योंकि इसका जो बेसिक जूस है, जो बेसिक फंडा छुपाया वो छुपा हुआ है आपकी hashing के अंदर। hashing एक कंसेप्ट होता है बेसिकली जिसकी हेल्प से आप मल्टीपल बड़ी बड़ी ऑब्जेक्ट्स को या फिर बड़ी बड़ी स्ट्रिंग्स को एक छोटे फाइनाइट अमाउंट ऑफ स्ट्रिंग या छोटे फाइनाइट अमाउंट ऑफ वैल्यू के अंदर आप उसे कन्वर्ट कर सकते हो। तो बेसिकली hashing एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होता है जो कि हमारा hash map के अंदर यूज हो रहा होता है। तो hashing को जरा ठीक से समझने वाले हैं। hashing का काम क्या होता है, ये एक hash फंक्शन यूज करता है अपने अंदर, ठीक है। सपोज करो ये एच एक hash फंक्शन है जो कि एक इनपुट ले रहा है आई, और उसके कोरस्पॉन्डिंग एक वैल्यू जनरेट कर रहा है, सपोज करो ये आउटपुट जनरेट कर रहा है, तो इसकी क्या खासियत होती है कि सेम इनपुट के लिए हमेशा सेम आउटपुट जनरेट करेगा ये, ठीक है। ऐसा नहीं होगा कि कभी एच आई के लिए आउटपुट जनरेट कर दिया, उसके बाद अगेन एच आई किया मैंने तो आउटपुट टू जनरेट कर रहा है ना, कभी ऐसा नहीं होगा, ये चीज़ कभी नहीं होगी। एच आई के लिए हमेशा आउटपुट ही जनरेट होगा इसके अंदर। लेकिन एक और चीज़ होती है, ये भी मत समझना कि एच आई डैश पास किया मैंने इसके अंदर तो उसके लिए आउटपुट दोबारा से जनरेट नहीं हो सकता, हो सकता है भाई, ठीक है। सेम इनपुट के लिए आपके सेम सेम आउटपुट जनरेट होंगे, लेकिन डिफरेंट इनपुट के लिए भी सेम आउटपुट जनरेट हो सकते हैं। हम ज़्यादा से ज़्यादा ये ट्राई करते हैं लेकिन कि ये चीज़ हो ना, ठीक है, कि इस डिफरेंट डिफरेंट इनपुट के लिए भी आपकी डिफरेंट डिफरेंट आउटपुट आए, लेकिन ऐसा हो सकता है और उसे हम कहते हैं कोलिजन, वो भी समझने वाले हैं, ठीक है। तो ये आपका बेसिक ओवरव्यू हो गया, आपको समझ में आ गया होगा कि HashMap किस तरीके से होता है, क्या क्या इसके अंदर ऑपरेशन होता है, बिग ऑफ वन में होते हैं और क्यों होते हैं बिग ऑफ वन में, hashing की वजह से होते हैं, hash फंक्शन किस तरीके से काम करता है, अब जरा वो समझ लेते हैं। तो HashMap को समझते हैं ठीक से। HashMap की मैंने कुछ प्रॉपर्टीज लिख दी यहाँ पर। सबसे पहली प्रॉपर्टी है map larger values to smaller values, ठीक है। हमेशा इसका काम यही रहना चाहिए कि बड़ी बड़ी वैल्यूज को छोटी छोटी वैल्यूज के अंदर मैप कर देना चाहिए, ठीक है। जैसे ये कुछ बहुत बड़ी वैल्यू थी, इसको इसने एक छोटी वैल्यू के अंदर मैप कर दिया यहाँ पे। ये मैं ऐसे रैंडमली लिख दिया यहाँ पे सेवन आपको समझाने के लिए बस। जैसे यहाँ पे एक स्ट्रिंग था तो उसको इस तरीके से इसने मैप कर दिया एक छोटी वैल्यू के लिए। एक कोई ऑब्जेक्ट है सपोज करो कोई कस्टम क्लास का, उसको इसने इस तरीके से मैप कर दिया एक छोटी वैल्यू के अंदर। मैं यहाँ पर एक इंटीजर मान के चल रहा हूँ ये वैल्यू। hashing का मतलब ये नहीं होता कि सिर्फ इंटीजर में कन्वर्ट करना होता है, hashing तो बेसिकली कंसेप्ट होता है, लेकिन जावा के अंदर जब हम देखते हैं एक hash कोड मेथड होता है, वो हमेशा इंटीजर में कन्वर्ट कर रहा होता है। जावा के अंदर जब HashMap काम करता है तो हमेशा वो इंटीजर में मैप कर रहा होता है। लेकिन hashing इन जनरल जरूरी नहीं होता। hashing इन जनरल का मतलब ये होता है बहुत बड़ी वैल्यू को एक बहुत ही छोटी वैल्यू के अंदर मैप कर दिया। अब हो सकता है वो किसी भी फॉर्मेट के अंदर हो वो वैल्यू, ठीक है। Should be in O one और O of length in string की, इन केस ऑफ स्ट्रिंग। तो इसका मतलब क्या है कि बिग ऑफ वन के अंदर ये सारे सारे ऑपरेशन इसे करने चाहिए, ठीक है। ये hashing का जो ये ऑपरेशन हो रहा है यहाँ पे, ये बिग ऑफ वन से ज़्यादा नहीं लेना चाहिए, वरना हमारे लिए काफ़ी इनफेक्टिव हो जाएगा HashMap, ठीक है। बिग ऑफ वन में कभी कैसे काम कर सकता है, जब एक डायरेक्ट फॉर्मूला हो बिना फॉर लूप वाला, तो आपका ये बिग ऑफ वन में काम करेगा। तो जितने भी hash फंक्शन होते हैं वो बिग ऑफ वन में काम करने चाहिए, या फिर बिग ऑफ लेंथ में काम करने चाहिए इन केस ऑफ स्ट्रिंग। जब आपकी स्ट्रिंग है तो स्ट्रिंग की जितनी लेंथ है उसके रेंज में भी काम कर जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि स्ट्रिंग के केस में आपको एक एक करके सारे कैरेक्टर ट्रेवर्स करने पड़ते हैं, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, स्ट्रिंग के केस में। ऑल्सो ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है यार इसकी कि एक अच्छे hash फंक्शन को it should uniformly distribute large keys into a hash table slot. अब इसका मतलब क्या है आपको समझ में नहीं आया होगा, लेकिन अब मैं बताता हूं कि ये आपने किया तो क्यों किया। HashMap के अंदर आपने बताया ठीक है hashing होती है, hashing को हमने देख लिया, hashing समझ में आ रही होगी थोड़ी थोड़ी ऊपर ऊपर से, लेकिन ये कर क्या रहा है अंदर, कैसा जादू कैसा हो रहा है और ये करने के बाद फायदा क्या हुआ ये भी तो बताओ, ठीक है। तो सबसे पहले तो समझते हैं ये जादू को कैसे हो रहा है, उसके बाद हम समझेंगे कि इसको करने का, ये वैल्यू निकालने का फायदा क्या है। तो यहाँ पर मैंने कुछ hash फंक्शन के एग्जाम्पल लिख दिए हैं अलग अलग कैटेगरीज के लिए। सपोज करो इंटीजर के लिए होगा तो ये होगा, स्ट्रिंग कीज होंगी तो ये ऐसा कुछ होगा, अगर ऑब्जेक्ट कीज होंगी तो ऐसा कुछ होगा। और उसके बाद हम समझेंगे हैश टेबल क्या होता है, क्योंकि वो ये सारा जो हम निकाल रहे हैं वो सबका सब हैश टेबल में फिट फिट करने के लिए निकाल रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले इंटीजर अगर कीज होंगी आपकी तो किस तरीके से निकालोगे आप, तो उसके लिए आप की मॉडुलस एम कर दो सिंपली, तो आपकी जो बड़ी बड़ी कीज होंगी वो आपकी छोटी एक रेंज में आ जाएंगी, राइट। मॉडुलस लेते ही आपकी जो बड़ी बड़ी कीज होती हैं वो एक छोटी रेंज में आ जाती हैं। यहाँ पर जो एम होगा एक छोटा नंबर होगा, और ये कैसे कैलकुलेट किया जाता है वो हम समझेंगे जब हम हैश टेबल में जा रहे होंगे। तो, तो की मॉडुलस एम हो गया अगर आपकी इंटीजर कीज हैं तो। अगर आपकी स्ट्रिंग टाइप की कीज हैं तो कैसे निकालना है, उसके लिए हम यूज़ करेंगे वेटेड सम को। वेटेड सम क्या होता है, ये बेसिकली क्या करता है, एक स्ट्रिंग को पकड़ता है, उसके अंदर जितने भी कैरेक्टर होते हैं उनको एक एक करके ट्रेवर्स करता है, और उनकी जो एस्काई वैल्यू होती है, जैसे यहाँ पर एस जीरो ये इसकी एस्काई वैल्यू होगी सी की, उसमें मल्टीप्लाई कर दो एक कोई भी प्राइम नंबर की पावर को, ठीक है। प्राइम नंबर की power zero, then prime number की पावर वन, then prime number की पावर टू, इस तरीके से। हम यही चाहते हैं कि अलग अलग इनपुट्स के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अलग अलग आउटपुट आए, तो उसके लिए बेस्ट फॉर्मूला यही होता है यार कि आप एक प्राइम नंबर को पकड़ो, किसी प्राइम नंबर को thirteen seventy, thirty one seventeen, कुछ फर्क नहीं पड़ता, और इस तरीके से निकाल लो, ठीक है। तो अगर सी ए टी का ये आ रहा है, कुछ अलग आ रहा है, तो ए सी टी अगर इसकी जगह आएगा, इसका कुछ भी परमुटेशन आता है ए सी टी एक्ट, तो इसके लिए फिर अलग वैल्यू निकल के आएगी, है ना। अगर हम simple S zero plus S one plus S two कर रहे होते तो दोनों का सेम निकल के आ रहा होता, which is वो भी एक हैश फंक्शन होता, लेकिन काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक हैश फंक्शन नहीं होता, उसकी परफॉर्मेंस पुअर होती काफ़ी। ये स्ट्रिंग के लिए हो गया। अगला अगर ऑब्जेक्ट्स है तो क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट होगा तो उसके अंदर कुछ ना कुछ वो वैल्यूज, मतलब कुछ ना कुछ उसके अंदर आइटम्स होंगे, कुछ ना कुछ उसकी प्रॉपर्टीज होंगी, राइट। तो उन उन प्रॉपर्टीज के बेसिस पर, जिन जिन प्रॉपर्टीज के बेसिस पर आप चाहते हो इसका हैश निकालना, उन उन प्रॉपर्टीज के बेसिस पे आप उसका वेटेड सम ले सकते हो। जैसे सपोज करो हमारे यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट था उसके अंदर सिर्फ एक प्रॉपर्टी थी नेम, राइट। तो नेम को पकड़ा आपने, नेम का इस नेम की जो वैल्यू आ रही है उसका आपने एक हैश कोड निकाला। हैश कोड तो आपको पता है स्ट्रिंग का किस तरीके से निकलता है, यहाँ से जो भी वैल्यू आएगी उसको आपने ऐड कर दिया और आपने वही रिटर्न कर दिया। अगर इसमें नेम के अलावा एक और चीज़ होती, सपोज करो एज होती, एज होती आपकी ट्वेंटी फोर जो भी है, ऐसा कुछ होता, तो फिर एज का अलग हैश निकालते और उसको फिर इसी तरीके से एक्स की पावर मल्टीप्लाई करके ऐड कर देते। लेकिन इस तरीके से आपके हैश फंक्शन काम कर रहे होते हैं, ये प्रिमिटिव टाइप के होते हैं, देन ये नॉन प्रिमिटिव टाइप के जो होते हैं वो भी प्रिमिटिव टाइप से डिराइव हो जाते हैं। तो ये हो गया आपका। अब अगला हम हैश टेबल की बात करने वाले हैं। बेसिकली ये जो भी हमने निकाला है इसका काम आने वाला है हमारी हैश टेबल के अंदर, इसकी जो भी वैल्यू निकल के आने वाली है वो हमारी हैश टेबल को फिल करने में काम आने वाली है, ठीक है। तो अब बात करते हैं हैश टेबल की और किस तरीके से आप हैश टेबल के अंदर ये वैल्यू इंसर्ट करने वाले हो, जो भी हैश फंक्शन का जो भी काम था वो आप कैसे हैश टेबल के अंदर वैल्यूज इंसर्ट करने वाले हो। तो सबसे पहले तो ये मैंने एक हैश टेबल बनाई है। हैश टेबल जो है कुछ नहीं है, एक बेसिकली एक एरे होता है, एरे ऑफ नोड्स होता है। ये आपकी नोड क्लास है। नोड क्लास के अंदर एक के टाइप की की होती है, वी टाइप की वैल्यू होती है, एक हैश होता है इसका इंट से जो निकलता है, तो ये एक हैश होता है। और ये एक इसके अंदर एक नोड भी होता है जो कि नेक्स्ट नोड को पॉइंट कर रहा होता है। तो बेसिकली अगर आप देखोगे इसे गौर से तो आपको एक ये लिंक लिस्ट की याद दिला रहा होगा। लिंक लिस्ट के अंदर एक डेटा वाला पार्ट होता है, एक नेक्स्ट नोड का पॉइंटर होता है। तो ये वही है बेसिकली, ये डेटा है और ये नेक्स्ट नोड का पॉइंटर है। तो इस तरीके से यहाँ पर लिंक लिस्ट जैसी कुछ फॉर्म होने लगेगी। और यहाँ पर जो ये एरे बना है ये बेसिकली एक हैश टेबल जो है वो नोड नोड का एरे है।
तो मैंने सेवन साइज का एक एरे बना लिया है। इसके अंदर हमारा जो एक बेसिक हैश फंक्शन यूज होने वाला है वो ये है कि उस नंबर को लो, उसको सेवन से मॉड्यूलर कर दो, और ये सारे सारे नंबर्स हम यहाँ पे डालने वाले हैं, ठीक है। ये सारी सारी बेसिकली कीज़ हैं जो हम यहाँ पर इंसर्ट करने वाले हैं। इनके कॉरस्पॉन्डिंग कुछ कुछ वैल्यूज़ भी होगी जो मैं यहाँ पर एब्स्ट्रैक्ट आउट की हुई है, क्योंकि हमारा काम सिर्फ कीज से रहने वाला है, लेकिन आपको याद रहना चाहिए यहाँ पे कुछ कुछ वैल्यूज़ भी होती हैं। तो होता क्या, क्या प्रोसीजर होता है जरा वो देखते हैं किस तरीके से एलिमेंट इंसर्ट होते हैं। सबसे पहले हमारे पास नंबर आया ट्वेंटी फोर और उसके कॉरस्पॉन्डिंग कुछ वैल्यू है, इसको लिया हमने, इसकी एक नोड बना दी, ठीक है। तो नोड किस तरीके से बनाएंगे हम, ये सब उसको ये नोड बन रही है यहाँ पर। तो इसके अंदर जो की है वो है हमारी ट्वेंटी फोर, हमारी जो वैल्यू है वो कुछ भी है, हमने यहाँ पर कुछ मेंशन नहीं किया। Then उसका जो hash निकलेगा वो ऊपर वाले hash फंक्शन से निकलेगा, जो कि होगा आपका twenty four modulo seven which is three. तो hash हमारा निकला थ्री एंड नेक्स्ट जो होगा वो होगा फिलहाल के लिए नल, ठीक है। तो ये हमारी एक नोड ऑब्जेक्ट बन जाएगा। इस ऑब्जेक्ट को पकड़ना है हमें और ये जो hash जो हमें इंडेक्स वैल्यू लाके दे रहा है ना, इस इंडेक्स वैल्यू पे लाके इसे इंसर्ट कर देना है। तो इसको उठाओ, इस पूरी नोड को यहाँ पे इंसर्ट कर दो। तो बेसिकली मैं यहाँ पे सिर्फ कीज इंसर्ट कर रहा हूँ सिंप्लिसिटी के लिए, पूरा का पूरा नोड इंसर्ट नहीं कर रहा। ओके, then अगला आया सिक्सटीन, सिक्सटीन का आप निकालोगे क्या आएगा hash फंक्शन से वैल्यू, वो आएगी आपकी टू। तो टू ही हमारे यहाँ पर इंडेक्स हो जाएगी और टू पे हम जाके इस सिक्सटीन को इंसर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे हमने सिक्सटीन डाल दिया। अगला आया हमारा ट्वेल्व, ट्वेल्व आया हमारी फिफ्थ पोजीशन पे, ट्वेल्व को हमने यहाँ पर डाल दिया। अगला आया हमारा सेवनटीन, सेवेंटी आया हमारा थर्ड पोजीशन पे। अब देखो थर्ड पोजीशन पे आएगा तो थर्ड पोजीशन पे चेक करेगा, अच्छा यहाँ पे नल तो है नहीं है, ठीक है, ये वैल्यू नल तो नहीं है। तो आप किस तरीके से वैल्यू डालोगे यहाँ पे, आप इसके आगे इसके अंदर एक नेक्स्ट था ना, ये नेक्स्ट, अब इस नेक्स्ट को नल नहीं करोगे, इसको आप अपडेट कर दोगे। तो आप बेसिकली करोगे क्या, एक नई नोड बनाओगे जिसकी की होगी सेवनटीन, वैल्यू कुछ भी होगी, then उसका hash आपका थ्री निकलेगा और उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो नेक्स्ट होगा वो नल होगा। तो ऐसे करके एक नोड बनेगी और इस करंट नोड का जो नेक्स्ट होगा वो इस नोड को पॉइंट कर दोगे। तो फिलहाल ये नल नहीं रहेगा, उसके बाद ये, ये पॉइंट करेगा इस सेवनटीन वाली नोड को, ठीक है। तो ये सेवनटीन वाली नोड को यहाँ पे पॉइंट कर रहा है, इस तरीके से होगा। तो इस तरीके से आप देखो लिंक लिस्ट बनते जा रही है। ओके, then आया हमारा एटीन, एटीन का आपका hash निकलेगा फोर, तो आपने एटीन को यहाँ डाल दिया। Then आया आपका, आपका टेन, टेन का आपका hash आता है थ्री, तो थ्री आप चेक करोगे, अच्छा आप यहाँ पर आए, आप देखोगे अच्छा ये इसी के बराबर तो नहीं है, ठीक है, ये जो की है वो इसी की के बराबर तो नहीं है, तो आप देखोगे नहीं एटीन इसमें डाला हुआ नहीं है। Then आप अगले पे जगह पे आओगे, आप चेक करोगे एटीन इसके बराबर तो नहीं है, नहीं ये भी एटीन के बराबर नहीं है। Then आप इसके अगले पे आओगे, देखोगे अगला तो नल है, इसका मतलब एटीन को यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो इसका जो नेक्स्ट होगा वो आप हो जाएगा एटीन, राइट। तो इस तरीके से आपका ये लिंक लिस्ट बन रहा है। Then eighteen नहीं सॉरी टेन, then आया आपका नाइन, नाइन का आपका hash होता है टू, राइट। तो टू वाली पोजीशन पे आपको टू पे देखोगे आप ऑलरेडी एलिमेंट प्रेजेंट है, तो इसके नेक्स्ट पे एक नाइन वाली नोड को आप इंसर्ट कर दोगे। तो ये तो हो गए आपके सारे सारे इंसर्ट फंक्शन। अब जरा देखते हैं गेट फंक्शन किस तरीके से काम करता है इसके अंदर, कि आपको कोई वैल्यू गेट करनी है तो वो आप कैसे गेट कर सकते हो। तो ये तो आपकी इंसर्ट की वैल्यू होगी। अब जरा गेट करते हैं, सपोज करो ट्वेल्व गेट करने का ट्राई करता हूँ, गेट ट्वेल्व। तो कुछ नहीं करना, उसके लिए आपको ट्वेल्व पे आना है और ट्वेल्व का आपको हैश कोड से हैश निकालना है, ठीक है। तो ट्वेल्व का आपका जो हैश निकलेगा, आपको याद होगा मैंने ऑलरेडी बताया था hashing फंक्शन जो होता है वो एक इनपुट के लिए हमेशा सेम आउटपुट देता है। तो इस ट्वेल्व के लिए अगेन ये वाला हैश फंक्शन यूज होने वाला है और ये हमें आउटपुट देने वाला है फाइव, ठीक है। तो ये हमें आउटपुट देगा फाइव। हम इस टेबल में जाएंगे, फिफ्थ पोजीशन पे हम चेक करेंगे क्या ये वाला जो हैश कोड वाला एलिमेंट है वो प्रेजेंट है। तो इसका हैश कोड कितना आता है, इसका हैश कोड आता हमारा फाइव, ठीक है। हम चेक करेंगे कि इसका हैश कोड फाइव है और यहाँ पर जो एलिमेंट प्रेजेंट है उसका भी हैश कोड फाइव है। तो इन दोनों की जो कीज आ रही है हमारे पास, ये जो दोनों कीज हैं, इन दोनों कीज को हम कंपेयर करेंगे क्या ये दोनों कीज इक्वल है, क्योंकि आपको याद होगा डिफरेंट कीज के लिए भी सेम आउटपुट आ सकता है आपका, राइट। तो आप चेक करोगे इस बार, आप एग्जैक्ट कीज को मैच करके देखोगे, अच्छा क्या सेम की प्रेजेंट है, हाँ ट्वेल्व ट्वेल्व प्रेजेंट है, तो ओके ट्वेल्व प्रेजेंट है और ये भी ट्वेल्व है, तो हमें एलिमेंट मिल चुका है और आप ये वाली वैल्यू को गेट कर दोगे। इस तरीके से आप गेट कर रहे हो। तो इस तरीके से आपका ये बिग ऑफ वन में काम कर रहा होता है। कुछ और के लिए चेक करते हैं, सपोज करो टेन के लिए चेक करते हैं, ठीक है, गेट टेन। तो गेट टेन किस तरीके से काम करेगा, टेन पे आप आओगे, टेन का आप हैश निकालोगे, हैश आएगा आपका थ्री, ठीक है, यही वाला फंक्शन यूज होने वाला है, तो हैश आएगा आपका थ्री। थर्ड पोजीशन पे जाओगे आप, यहाँ पे चेक करोगे कि यहाँ पे जो वैल्यू प्रेजेंट है उसकी जो की वाली वैल्यू है वो इस वाली की के बराबर है कि नहीं है, तो आप देखोगे नहीं, बराबर नहीं है, ठीक है, ये टेन है, ये ट्वेंटी फोर है, बराबर नहीं है। तो आप इसके नेक्स्ट पे जाओगे, कब तक नेक्स्ट पे आते होगे, जब तक ये नेक्स्ट जो है वो नल नहीं आता। आप सेवनटीन पे आओगे, सेवनटीन से चेक करोगे नहीं बराबर नहीं है, देन इसके नेक्स्ट पे आओगे, टेन पे आओगे, आप चेक करोगे हाँ टेन टेन मिल गया, तो आपको वैल्यू आपकी मिल चुकी है। तो आप यहाँ से इसकी जो भी वैल्यू होगी कॉरस्पॉन्डिंग, जो भी इस नोड के अंदर जो भी कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू होगी वो आप रिटर्न कर दोगे। इस तरीके से गेट टेन काम करेगा। सपोज करो गेट आप कर रहे हो कुछ भी जो इसके अंदर प्रेजेंट ही नहीं है, फिफ्टी सर्च कर रहे हो, ठीक है, तो फिफ्टी का कितना आएगा, फिफ्टी का आएगा आपका वन, मॉड्यूलो करेंगे तो वन आएगा, हैश फंक्शन से वहाँ पे आप चेक करोगे यहाँ पे तो प्रेजेंट ही नहीं है। इस तरीके से काम करेगा। सपोज करो कुछ ऐसा है जिसके लिए आपका टू आ रहा है, फिफ्टी वन आ रहा है, तो इसके लिए आप यहाँ पर आओगे और आप चेक करोगे ये दोनों बराबर नहीं है, ठीक है बराबर नहीं है। देन आप अगले पर मूव कर जाओगे, नाइन के साथ चेक करोगे बराबर नहीं है, ठीक है, अगले पर मूव कर जाओगे, अगले नल है, तो इसका मतलब फिफ्टी वन इसके अंदर प्रेजेंट नहीं है। तो आप लोगों को दिखा होगा जब हम टेन सर्च कर रहे थे तो आपको इतना सारा ट्रेवर्स करना पड़ा, राइट। आप यहाँ पे आए, देन यहाँ पे आए, देन यहाँ पे आए, तो इस हम बिग ऑफ वन तो नहीं कह सकते। बिग ऑफ वन तो तब होता जब डायरेक्टली मिला एलिमेंट, इंडेक्स मिली, उसी इंडेक्स पे मिल गया तो ठीक है। लेकिन आप देख रहे हो यहाँ पे एक चेन भी बनते आ रही है, तो ये चेन जितनी लंबी होगी उतना लंबा आपको ट्रेवर्स भी करना पड़ेगा इसके अंदर। तो यहाँ पर जो कॉम्प्लेक्सिटी आती है वो बेसिकली आती है बिग ऑफ वन, क्योंकि एक फॉर्मूला है तो बिग ऑफ वन प्लस ये जो लेंथ है चेन की, ठीक है, इस चेन की लेंथ पर भी डिपेंड करता है ये। अब यहाँ पर इस चेन की लेंथ पर डिपेंड कर रहा है, तो अगर ये चेन की लेंथ बहुत लंबी होती जाएगी तो आपका कॉम्प्लेक्सिटी जो है वो बिग ऑफ वन से थोड़ी सी खराब होती जाएगी। तो इस चीज़ को इंप्रूव करने के लिए जावा एट के अंदर इंट्रोड्यूस किया गया कंसेप्ट, वो क्या कि जब ये चेन की लेंथ एक पर्टिकुलर थ्रेशोल्ड को पार कर दे तो इस चेन को लिंक लिस्ट से हटा के एक self balancing binary search tree में कन्वर्ट कर दो, ठीक है। उससे हुआ क्या कि अगर ये self balancing binary search tree बन जाएगा, इसके बाद सपोज करो ये था आपका और इसके बाद आपने इसको एक self balancing binary search tree में कन्वर्ट कर दिया, मतलब इसके आगे ये दो नोड हैं, देन इसके आगे दो नोड और हैं, ऐसे ऐसे।
तो इस तरीके से आप इसे कन्वर्ट कर दो और वो वैल्यू रखी गई है आपकी एट। तो जब इसकी लेंथ एट हो जाएगी, इस एक चेन के अंदर, किसी एक बकेट के अंदर अगर आपकी चेन लेंथ एट से ज़्यादा हो जाती है तो उसके अंदर जो भी नोड्स हैं उन नोड्स को पकड़ो और उसको लिंक लिस्ट के कंस्ट्रक्ट से हटा के एक सेल्फ बैलेंसिंग बाइनरी सर्च के कंस्ट्रक्ट में चेंज कर दो। उससे फ़ायदा क्या होगा, लुकअप टाइम आपका लेंथ के लीनियरली नहीं होगा, big of log of length के लीनियरली होगा, ठीक है। तो लेंथ से हटके ये बिग लॉग ऑफ लेंथ हो जाएगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा ही ऑप्टिमाइज हो जाता है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपकी जावा एट के अंदर इंप्लीमेंटेशन हो रही होती है। तो ये हो गया आपका HashMap का internal working. आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा किस तरीके से काम करता है। बेसिक ही है बहुत ज़्यादा, लेकिन काफ़ी बार पूछा जाता है। आपके कोलिजन आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो के अंदर, आपको चेनिंग समझ में आ गया होगा आपको इस वीडियो के अंदर। देन ये सेल्फ बैलेंसिंग बाइनरी ट्री और किस तरीके से हम कहते हैं कि हमेशा big of one time complexity नहीं होती। ये सारे सारे कुछ कुछ छोटे मोटे इंटरव्यू क्वेश्चन होते हैं, छोटे मोटे ट्रिकी क्वेश्चन होते हैं, जो कि अगर आपको कंसेप्ट क्लियर है तो आपको ठीक समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इसी के साथ ही हमारी HashMap की internal working यहाँ पर खत्म हो जाती है। यही था छोटा सा कंसेप्ट, समझ में आया तो जरूर वीडियो को लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो के अंदर। चलते हैं, बाय बाय।